हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आशा करते हैं कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। दोस्तों, मैं हूं प्रभाकर और आज हम डिस्कस करेंगे 24 जुलाई 2021 से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs. तो आप इस लेक्चर को अंत तक सुनिएगा, जिससे इस लेक्चर का जो कॉन्सेप्ट है वो आपको समझ में आ जाए और इस लेक्चर के अंत में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे उनके जवाब आप कमेंट बॉक्स में दे सकें। इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे भारत में रेडियो का इतिहास क्या रहा है, इसके अलावा तेलंगाना जीके को भी जानने की कोशिश करेंगे, G-20 पर भी चर्चा होगी, लद्दाख की कहानी क्या है इसको भी जानेंगे और भारत के नए चैंपियन कौन बने हैं दोस्तों इसको भी जानने की कोशिश करेंगे। तो ये लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, तो आप इसको अंत तक सुने जिससे इसका पूरा फायदा आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, रोज की तरह हम डिस्कस करेंगे आज का मोटिवेशन, तो ध्यान से सुनिएगा। मोटिवेशन क्या है? आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा, बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। तो दोस्तों, अगर आज आपके जीवन में मुश्किल है तो कल उससे थोड़ा बेहतर हो सकता है और अगर आप उम्मीद बनाए रखते हैं तो आपका भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। तो इसी के साथ डिस्कस करते हैं हम आज का टारगेट। तो इस लेक्चर का टारगेट है 150 लाइक का। लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें जिससे वो भी इसका फायदा उठा सकें और Studykar को सपोर्ट भी मिल सके। तो चलिए फ्रेंड्स, डिस्कस करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राष्ट्रीय प्रसारण दिवस यानी National Broadcasting Day कब मनाया जाता है? तो आंसर होगा इसका 23 जुलाई को। दोस्तों, अब हम भारत और रेडियो का क्या रिलेशन रहा है इसके बारे में हम समझने का प्रयास करेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो दोस्तों, पहला रेडियो प्रसारण भारत में 23 जुलाई 1927 को किया गया था। अब क्वेश्चन उठता है कि ये प्रसारण कहां से किया गया था? तो ये बॉम्बे स्टेशन से किया गया था। अब एक और प्रश्न है कि किसके द्वारा किया गया था? तो एक निजी कंपनी थी जिसका नाम था भारतीय प्रसारण, तो उसके द्वारा पहला प्रसारण किया गया था। इसके बाद सरकार ने 1 अप्रैल 1930 को प्रसारण को अपने हाथ में ले लिया और भारतीय प्रसारण कंपनी का नाम बदल करके भारतीय राज्य प्रसारण सेवा कर दिया। दोस्तों, 1 अप्रैल 1930 को रेडियो को अपने हाथ में किसने ले लिया था? सरकार ने, यानी अंग्रेजों की सरकार ने। इसके बाद 8 जून 1936 को भारतीय राज्य प्रसारण सेवा का नाम बदल करके ऑल इंडिया रेडियो कर दिया गया। फिर इसके बाद जब हम स्वतंत्र हो गए तो उन्नीस सौ सत्तावन में हमने ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदल करके आकाशवाणी कर दिया। दोस्तों, उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था और जब उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध की शुरुआत हुई तो भारत में भी इसका असर दिखा और भारत के जितने भी रेडियो थे उनका लाइसेंस रद्द कर दिया गया और ट्रांसमीटरों को भारत सरकार के पास जमा करवाया गया, यानी उस समय जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसके पास जमा करवाया गया। कुछ और पॉइंट हैं, बहुत ही हिस्टोरिक घटनाएं हुई हैं तो उनको भी जान लेते हैं रेडियो से रिलेटेड। नवंबर 1941 को सुभाष चंद्र बोस ने रेडियो जर्मनी से, मतलब जर्मनी के रेडियो से भारतवासियों को संबोधित किया था, तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना है। इसके अलावा 27 अगस्त 1942 को जब भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था तो नेशनल कांग्रेस रेडियो का प्रसारण शुरू हुआ था। इसके बाद दोस्तों 16 नवंबर 2006 एक बहुत ही महत्वपूर्ण घटना हुई थी कि यूपीए की गवर्नमेंट ने स्वयंसेवी संस्थाओं को रेडियो स्टेशन खोलने की इजाजत दे दी थी। पहले केवल जो रेडियो था वो गवर्नमेंट के हाथ में होता था, लेकिन अब निजी कंपनियों को भी रेडियो स्टेशन खोलने का प्रस्ताव या जो प्रावधान था वो दिया गया 2006 में। वर्तमान में हमारे सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? ध्यान से सुनिएगा, इनका नाम अनुराग ठाकुर है। वर्ल्ड रेडियो डे कब मनाया जाता है? 13 फरवरी को। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। हाल ही में दलित बंधु योजना का शुभारंभ किस राज्य में हुआ है? तो आंसर होगा इसका तेलंगाना में। दोस्तों इसका शुभारंभ किसने किया है? तो तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर हैं कौन दोस्तों? चंद्रशेखर राव। तो इन्होंने ही इसका, इस योजना का शुभारंभ किया है। लाभ किसको मिलेगा? तो इस योजना में गरीबी रेखा से जीवन यापन, गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले प्रत्येक पात्र दलित परिवार को सीधे उनके खाते में 10 लाख रुपए नगद दिए जाएंगे। यानी जो भी दलित परिवार बिलो पॉवर्टी लाइन यानी बीपीएल के नीचे जीवन यापन कर रहा है उसके खाते में 10 लाख रुपए नगद जमा किए जाएंगे। अब यहाँ पर बात आई है दोस्तों तेलंगाना की, तो तेलंगाना की कैपिटल है हैदराबाद। राज्यपाल कौन है? तमिलसाई सौंदरराजन। और चीफ मिनिस्टर अभी हमने डिस्कस किए हैं के चंद्रशेखर राव। अब हम तेलंगाना के बारे में और भी महत्वपूर्ण बात जानते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है तो ध्यान से सुनिएगा। तेलंगाना राज्य का गठन 2 जून 2014 को भारत के 29वें राज्य के रूप में हुआ था। इसकी सीमा 5 राज्यों महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, ओडिशा और कर्नाटक से मिलती है। इसके अलावा आंध्र प्रदेश से भी इसकी सीमा मिलती है। दोस्तों तेलंगाना की नदियां कौन-कौन सी हैं जो कि तेलंगाना में बहती हैं या तेलंगाना से बहती हुई उद्गम होता है उनका या फिर वहां से बहती हैं? तो कृष्णा नदी, गोदावरी नदी, भीमा नदी और मानेर नदी तेलंगाना की प्रमुख नदियां हैं। झीलें भी यहाँ की बहुत ही प्रसिद्ध हैं, ध्यान से सुनिएगा। हुसैन सागर झील जो कि हैदराबाद में है और ओसमान सागर जो कि हैदराबाद में है दोस्तों। इसके बाद है पखल झील, तो ये वारंगल में है। यहाँ के कुछ नेशनल पार्क भी डिस्कस करते हैं, जैसे KBR Kasu Brahmananda Reddy national park Hyderabad में है। फिर है अमराबाद टाइगर रिजर्व जो कि दोस्तों महबूब नगर और नालगोंडा में है। नागार्जुन सागर श्रीशैलम टाइगर रिजर्व दोस्तों नालगोंडा में है और पाखल वन्यजीव अभ्यारण्य वारंगल में है। दोस्तों तेलंगाना से रिलेटेड और भी पॉइंट हैं। यहाँ पर तेलंगाना में कौन-कौन से बांध हैं उनको भी डिस्कस करते हैं। नागार्जुन सागर बांध जो कि कृष्णा नदी में है, ये तेलंगाना में है दोस्तों। निजाम सागर बांध मंजरा नदी पर है जो कि निजामाबाद में है और पोचामपाद बांध जो कि गोदावरी नदी पर है, ये निजामाबाद में है। यहाँ के कुछ हवाई अड्डे हैं, कौन-कौन से हवाई अड्डे हैं ध्यान से सुनिएगा। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? हैदराबाद में है और वारंगल हवाई अड्डा वारंगल में है। कुछ फेमस स्टेडियम है यहाँ पर, जैसे लाल बहादुर शास्त्री स्टेडियम है हैदराबाद में, राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम दोस्तों हैदराबाद में है। हैदराबाद की बात करें तो हैदराबादों, हैदराबाद को निजामों का शहर या मोतियों का शहर भी कहा जाता है।
अगला Current Affairs है, ध्यान से सुनिएगा। हाल ही में G-20 के पर्यावरण मंत्रियों की बैठक संपन्न हुई है, इसमें भारत की तरफ से किसने हिस्सा लिया है? तो दोस्तों अब जब पर्यावरण मंत्रियों की बैठक हुई है तो पर्यावरण मंत्री ही हिस्सा लेंगे। तो कौन है अभी वर्तमान में हमारे देश के पर्यावरण मंत्री? भूपेंद्र यादव जी। तो उन्होंने ही G-20 के पर्यावरण मंत्रियों की बैठक में हिस्सा लिया है। दोस्तों आयोजन कहाँ हुआ है इस बैठक का? तो नेपल्स इटली में, यानी इटली में इसका आयोजन हुआ है। बैठक में किसने किसने हिस्सा लिया है, ध्यान से सुनिएगा। भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव, इसके अलावा पर्यावरण राज्य मंत्री कौन है? अश्विनी कुमार चौबे। और इसके अलावा हिस्सा लिया था इस बैठक में पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के वरिष्ठ अधिकारियों ने। दोस्तों यह बैठक जो हुई थी पर्यावरण मंत्रियों की, यह G-20 लीडर्स समिट 2021 का एक हिस्सा है, जो कि 2021 में अक्टूबर में होने वाला है। और कहाँ होगा G-20 लीडर्स समिट? इटली में। दोस्तों हम G-20 के बारे में कुछ बातें जानते हैं। G-20 का फुल फॉर्म होता है ग्रुप ऑफ 20, यानी 20 देशों का एक समूह है। अब 20 देश में 19 देश हैं और 20वां सदस्य जो है दोस्तों यूरोपीय संघ होता है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 26 सितंबर 1999 को। अध्यक्ष कौन है, ध्यान से सुनिएगा इनका नाम मारियो द्रागी, जो कि इटली के हैं, वो वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं। G-20 विश्व की 20 प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं का एक संगठन है। दोस्तों भारत G-20 का संस्थापक सदस्य है, यानी G-20 का सदस्य है कौन? भारत, जिसमें 19 देश हैं और एक यूरोपीय संघ है। दोस्तों G-20 में कौन कौन है? 19 देश हैं और एक यूरोपीय संघ है। स्पेन एक स्थायी अतिथि है जो हर साल आमंत्रित होता है। दोस्तों स्पेन एक स्थायी अतिथि है, मतलब G-20 में हर साल उसको अतिथि के रूप में आमंत्रित किया जाता है। अब हम बात करते हैं कि G-20 में कौन-कौन से देश शामिल हैं, तो आपको ध्यान से सुनना है। अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, कनाडा, चीन और यूरोपीय संघ, France, Germany, Bharat, Indonesia, Italy, Japan, Mexico और इसके अलावा रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया, तुर्की, यूनाइटेड किंगडम और अमेरिका। तो ये देश G-20 में शामिल हैं। दोस्तों अगला Current Affairs डिस्कस करते हैं। केंद्र सरकार ने हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश में 750 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले केंद्रीय विश्वविद्यालय को मंजूरी दी है? तो दोस्तों 750 करोड़ रुपए की लागत से कहाँ बनेगा केंद्रीय विश्वविद्यालय? तो दोस्तों ये बनेगा लद्दाख में। अब हम बात करते हैं दोस्तों लद्दाख के बारे में। तो लद्दाख का नाम का अर्थ क्या होता है? उच्च दर्रों की भूमि। एक बार और सुनिएगा, लद्दाख का अर्थ क्या होता है? उच्च दर्रों की भूमि। अगस्त 2019 में भारत की संसद में एक अधिनियम आया था। इस अधिनियम का नाम क्या था दोस्तों? जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम। तो इस अधिनियम के द्वारा 31 अक्टूबर 2019 को लद्दाख एक केंद्र शासित प्रदेश बन गया था। बात करते हैं कि लद्दाख में कौन-कौन सी चीजें फेमस हैं। तो लद्दाख की सबसे ऊंची चोटी है गॉडविन ऑस्टिन, यानी भारत की जो सबसे ऊंची चोटी है गॉडविन ऑस्टिन वो लद्दाख में है, जिसे हम केटू के नाम से जानते हैं। इसकी ऊंचाई है 8611 मीटर, तो ये लद्दाख में है। इसके बाद गासर ब्रूम भी एक चोटी है जिसकी ऊंचाई है आठ हज़ार अड़सठ मीटर, ये भी लद्दाख में ही है। दोस्तों मुखौटा नृत्य बहुत ही फेमस है, तो यह लद्दाख की सांस्कृतिक जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। बात करें लद्दाख में सबसे लोकप्रिय खेल कौन सा है, तो आइस हॉकी लद्दाख का सबसे लोकप्रिय खेल है। हेमिस नेशनल पार्क और काराकोरम वन्यजीव अभ्यारण्य ये दोनों लद्दाख में ही है, तो इनको आपको याद रखना है। दोस्तों लद्दाख की राजधानी क्या है, तो लद्दाख की राजधानी लेह है, यह आपको याद रखना है। और दोस्तों लद्दाख के वर्तमान में उपराज्यपाल कौन है, तो ध्यान से सुनिएगा उनका नाम राधा कृष्ण माथुर या आर के माथुर अभी वर्तमान में लद्दाख के उपराज्यपाल हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत की युवा पहलवान तनु ने कितने किलो भार वर्ग में कैडेट विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है? तो आंसर होगा इसका 43 किलो भार वर्ग में, यानी तनु ने कैडेट विश्व चैंपियनशिप का खिताब जीत लिया है। कितने किलो भार वर्ग में? 43 किलो भार वर्ग। दोस्तों कैडेट विश्व चैंपियनशिप का आयोजन कहाँ हो रहा है वर्तमान में? बुडापेस्ट हंगरी में, यानी हंगरी की जो कैपिटल है बुडापेस्ट, तो वहां पर कैडेट विश्व चैंपियनशिप का आयोजन हो रहा है। और पहली बार अमन गुलिया, सागर जगलान और तनु, ये तीन लोग ऐसे हैं जिन्होंने इसमें स्वर्ण पदक जीता है, यानी गोल्ड मेडल जीता है। तो भारत के नए चैंपियन यही लोग हैं। कौन कौन? अमन गुलिया, सागर जगलान और तनु। यहाँ पर बात आई है दोस्तों हंगरी की, तो हंगरी एक कंट्री है जो कि यूरोप में है और इसकी कैपिटल क्या है, ध्यान से सुनिएगा, बुडापेस्ट। क्या है यहाँ की कैपिटल? बुडापेस्ट। और यह एक लैंडलॉक कंट्री है, यानी चारों तरफ से भूमि से घिरी हुई है। इसकी कोई भी सीमा ना तो किसी समुद्र से लगती है और ना ही इसकी कोई आ, मतलब कोई भी हिस्सा समुद्र को छूता है। दोस्तों गर्म जल की सबसे बड़ी झीलों में से एक झील है हेविज झील, जो कि यहीं हंगरी में ही है। और अगर हम बात करें आल्प्स पर्वत श्रेणियों की, तो ये आल्प्स पर्वत श्रेणियों से घिरा हुआ देश है। दोस्तों अब हम बात करेंगे जीके डोज की, जो कि आपको रोज एक जीके का डोज दिया जाता है, जिसमें हम 10 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। दोस्तों क्वेश्चन तो बहुत ही सरल होते हैं, लेकिन इनकी रिवीजन करना बहुत जरूरी होता है। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन जीके डोज का डिस्कस करते हैं, क्या है? भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने। आनंद मठ में लिखा था दोस्तों भारत का राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम। फिर है महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? दोस्तों शक संवत हमारा राष्ट्रीय पंचांग है। राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी होती है? यानी राष्ट्रगान यानी जनगणमन हम कितने सेकंड में पूरा कर, करते हैं? बावन सेकंड में।
रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? तो हेनरी बेकरेल ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी। इसके अलावा पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? हृदय से है। और मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है? हीरा होता है। और एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? रॉन्टजन ने। दोस्तों, अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है जीके डोज का, किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? तो दोस्तों, वो कौन सी धातु थी जिसका प्रयोग मानव के द्वारा सबसे पहले किया गया था? तांबा। अब हम रिवीजन वाले प्रश्नों को डिस्कस करते हैं। इनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो ध्यान से सुनिएगा इन प्रश्नों को। प्रश्न क्या है दोस्तों? प्रश्न है, विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? दूसरा प्रश्न है, भारत की सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री वर्तमान में कौन है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है? भारत के पर्यावरण मंत्री कौन है? और G-20 की स्थापना कब हुई थी? इन क्वेश्चनों के जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में। एक बार और सुन लीजिएगा क्वेश्चन कौन कौन से हैं। विश्व रेडियो दिवस कब मनाया जाता है? भारत की भारत के सूचना और प्रसारण मंत्री कौन है? तेलंगाना के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है? भारत के पर्यावरण मंत्री कौन है? और G-20 की स्थापना किस वर्ष हुई थी? इन प्रश्नों के जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर देना है। दोस्तों, जाने से पहले आपको बता दें कि आप अनएकेडमी पर राजा गुप्ता को फॉलो कर लीजिएगा और आप अनएकेडमी पर कोई भी कोर्स खरीदना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक रेफरल कोड यूज करना है और वो रेफरल कोड है राजा नंबर वन। क्या है दोस्तों? राजा नंबर वन। जैसे ही आप ये रेफरल कोड यूज करेंगे आपको उस कोर्स में भारी छूट मिल जाएगी। इसके अलावा आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पर एक लाख से अधिक बच्चे जुड़े हुए हैं जो कि डेली क्विज देते हैं। इसके अलावा टेलीग्राम चैनल पर PDF भी प्राप्त हो जाती है और महत्वपूर्ण टेस्ट भी करवाए जाते हैं। दोस्तों, Khabri पर भी आप हमें फॉलो कर लीजिएगा, जहां पर आपको मिलेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑडियो लेक्चर। तो चलिए फ्रेंड्स, दोस्तों को शेयर कीजिएगा इस लेक्चर को और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा और जितना हो सके आप Studykar को सपोर्ट करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर।